कोई समय के साथ है तो कोई समय से नाराज है। हर किसी में, हर किसी की जिंदगी में समय का बड़ा महत्व होता है। अगर हम स्वास्थ्य से परेशान होते हैं तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं, वहीं अगर हम अपनी एजुकेशन से लेकर परेशान होते हैं तो हम अपने टीचर के पास जाते हैं, लेकिन अगर हम भाग्य से परेशान होते हैं तो हम ज्योतिष आचार्य के पास जाते हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका Prime tv के खास प्रोग्राम Samay Chakra में और मैं हूं आपके साथ स्वप्निल यादव। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पंडित रविशंकर ज्योतिष आचार्य। तो पंडित जी, स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम Samay Chakra में।
जी बहुत बहुत धन्यवाद।
जैसा कि पंडित जी, अब हम आगे बढ़ते हैं और इसी कड़ी में हम जानेंगे कि आज का पंचांग पंडित जी क्या कुछ कहता है।
ओम गणसूर्याय नमः, ओम गणसूर्याय नमः, ओम गणसूर्याय नमः, ओम गणसूर्याय नमः, ओम गणसूर्याय नमः। विक्रम संवत 2080 कार्तिक मास शुक्ल पक्ष चतुर्दशी उपरांत पूर्णिमा तिथि, दिन रविवार, नक्षत्र भरणी, योग परिध। आज दिनांक 26 नवंबर 2023। सूर्योदय प्रातः छह बजकर तैंतीस मिनट, सूर्यास्त सायं पाँच बजकर तेरह मिनट पर। राहु काल का समय शाम को साढ़े चार बजे से लेके छह बजे तक।
तो जैसा कि हमने पंडित जी से जाना कि आज का पंचांग क्या कहता है, अब इसी कड़ी में आगे हम जानेंगे पंडित जी से कि 12 राशियों के राशिफल यानी कि उनके सितारे आज क्या कुछ कहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष, वृषभ और मिथुन राशि से पंडित जी की इनके सितारे आज क्या कुछ कहते हैं।
देखिए, मेष राशि वालों के लिए उत्साह में वृद्धि होगी, कार्य क्षेत्र में प्रतिष्ठा बढ़ेगी, पुराने अपने मित्रों से मुलाकात हो सकती है, आर्थिक लाभ संभव है। वृषभ राशि, वृषभ राशि वालों के लिए सरकारी क्षेत्र में सफलता के योग हैं, नौकरी में उन्नति के। अगर आप नौकरी पेशा जातक हैं तो आपको आज प्रमोशन वगैरह का शुभ समाचार मिल सकता है, अच्छा योग है। अपने पत्नी का थोड़ा स्वास्थ्य अगर खराब चल रहा है तो ध्यान रखें, अगर नहीं भी खराब है तो थोड़ा उनका ध्यान रखना जरूरी है। साथ ही आज आप व्यावसायिक लाभ हो सकता है। तीसरी राशि मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए पूर्व में किए हुए कार्य पूर्ण होंगे। अगर आप कोई पूर्व में अपना कार्य सोचे हैं तो वो पूर्ण होंगे। संतान से सुख मिलेगा। साथ ही आपको आज लाभ के अवसर भी मिलेंगे और आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा।
जैसा कि हमने पंडित जी से जाना कि मेष, वृषभ और मिथुन राशि के सितारे आज क्या कुछ कहते हैं, अब इसी कड़ी में आगे हम जानेंगे कि कर्क, सिंह और कन्या राशि के सितारे आज पंडित जी क्या कुछ कहते हैं।
देखिए, कर्क राशि वालों के लिए आप किसी अनजान व्यक्ति से आज दूरी बनाकर रखें। अगर कोई ऐसा मिलता है या बातचीत चल रही है तो उससे सोच समझ के निर्णय लें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। सावधानी से वाहन चलाएं, व्यापार में जोखिम न लें आज के दिन, और साथ ही आज मन आपका शांत रह सकता है तो अपने क्रोध पर भी नियंत्रण रखें। पांचवी राशि सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए कैरियर में उन्नति के अवसर मिलेंगे, साथ ही धन की प्रगति होगी, धन बढ़ेगा, उसके साथ आपको व्यवसाय में लाभ होने के योग बन रहे हैं और परिवार में आनंद रहेगा आपके। अगली राशि कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए राजनीतिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, अचानक धन लाभ के योग बन रहे हैं आज के दिन। आपको विरोधी परेशान होंगे और अपने स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा।
तो जैसा कि हमने पंडित जी से जाना कि तुला, वृश्चिक और धनु राशि के सितारे ए, क्या कहेंगे पंडित जी, हम आगे इसी कड़ी में जानना चाहेंगे।
जी, तुला राशि वालों के लिए आज का दिन थोड़ा निराशा भरा रहेगा, उतार चढ़ाव रहेगा। आपके मित्र आपके प्रगति में बाधक बन सकते हैं, तो इसका भी विशेष ध्यान रखें। साथ ही व्यापार में उतार चढ़ाव रहेगा, जिससे मन अशांत रहेगा। अगली राशि वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए व्यवसाय से विशेष लाभ बन रहा है आज। संपत्ति संबंधित विवाद अगर कोई चल रहा होगा तो आज सुलझ सकता है, उसमें सफलता मिल सकती है। नौकरी में सम्मान के योग हैं, साथ ही अपने क्रोध पर आज के दिन नियंत्रण रखेंगे तो कार्य और भी बेहतर हो सकता है। अगली राशि धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए लाभ होने के योग दिख रहे हैं, साथ ही सेहत थोड़ा नरम रह सकता है, उसका आप विशेष ध्यान रखें और आप मानसिक अपनी शांति बनाए रखें, साथ ही अपने क्रोध पर भी नियंत्रण रखें और भाषाओं को बोलने में थोड़ा सा आप सावधानी बरतें तो आपके लिए अच्छा रहेगा।
तो जैसा कि हमने पंडित जी से जाना कि तुला, वृश्चिक और धनु राशि के सितारे आज क्या कुछ कहते हैं, अब इसी कड़ी में आगे हम रुख करेंगे मकर, कुंभ और मीन राशि के सितारे आज पंडित जी क्या कुछ कहते हैं।
देखिए, मकर राशि, नौकरी पेशा जातक को मेहनत से ज्यादा आज मेहनत ज्यादा करेंगे लेकिन फल आपको कम मिल सकता है। साथ ही आपको व्यापार में प्रति सचेत रहें, व्यवसाय में कानूनी परेशानी आ सकती है, तो थोड़ा आज का दिन आपके लिए उतार चढ़ाव है, उसका विशेष ध्यान रखें।
अगली राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए आज शुभ सूचना मिलेगी आपको। नौकरी में अगर नौकरी पेशा जातक है तो आपको सम्मान मिल सकता है, व्यवसाय में विशेष लाभ है। विरोधी आपके अगर आपके पीछे पड़े हैं तो आज परास्त होंगे, आपसे उनको हार का सामना करना पड़ेगा। मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए असंतोष बना रहेगा, लाभ कम होगा जिससे और अशांति बढ़ जाएगी, काम में मन नहीं लगेगा आज के दिन आपका। और साथ ही धन खर्च पर भी नियंत्रण रखें, नहीं और भी परेशानी आ सकती है। अपने मन को शांत रखें, स्थिर रखें तो आपका बेहतर हो सकता है।
तो पंडित जी, जैसा कि हमने पंडित जी से जाना कि आज 12 राशियों के सितारे क्या कुछ कहते हैं, इनका राशिफल क्या है, लेकिन हम आपसे हर एपिसोड में बार-बार कहते हैं कि आप कर्म पर भी ध्यान दीजिए। राशिफल जानने से हम ये पता चलता है कि हमें क्या करना है, क्या नहीं करना है, लेकिन हमें अपने कर्मों पर भी ध्यान देना चाहिए। तो पंडित जी, इसी कड़ी में हम आगे बढ़ेंगे और आपसे जानना चाहेंगे, मेल के माध्यम से हमारे पास एक सवाल आ रहा है मोना झा का। उनकी डेट ऑफ बर्थ है 3 नवंबर 2000 और दिन जो है वो रविवार का है और सुबह साढ़े सात बजे इनका जन्म का समय है। वहीं अगर बात करें स्थान की तो दरभंगा बिहार से है और इनकी समस्या है हेल्थ, करियर और शादी को लेकर ये काफी चिंतित रहती हैं। पंडित जी।
देखिए, मोना झा की जो आपने डिटेल बताई है, तीन नवंबर 2000 सुबह के साढ़े सात बजे, जन्म स्थान दरभंगा बिहार। इस हिसाब से इनका कार्तिक मास शुक्ल पक्ष पंचमी सप्तमी तिथि को जन्म हुआ है और दिन शुक्रवार है, उत्तरा आषाढ़ा नक्षत्र में इनका जन्म हुआ है।
जी।
और इनकी जो कुंडली तैयार हुई है वो वृश्चिक लगन मकर राशि। वृश्चिक लगन मतलब लग्न के स्वामी मंगल हैं और सूर्य महाराज वहां पर विराजमान हैं। तो इनका जो कुंडली में देखा जाए तो इनके लग्न में शुक्र विराजमान है, साथ ही इनके सूर्य और बुध द्वादश में विराजमान है। बुध सूर्य इनका अस्त का भी है और साथ में इनका नीच का है, तो इनको मानसिक अशांति रहती होगी, मन इनका शांत नहीं रहता होगा और बहुत जल्दी किसी भी चीज को लेकर डर जाती हैं, घबरा जाती हैं। साथ ही इनके करियर और शादी वाइज आप कह रही हैं तो शनि गुरु की युति सप्तम भाव में है। इनकी जो दशा चल रही है राहु में गुरु में शनि, तो अभी गुरु की इनकी दशा चल रही है, 24 में इनका शादी का योग बन रहा है। लेकिन कैरियर वाइज देखा जाए तो इनके लिए थोड़ा सा अभी सावधान रहना होगा, क्योंकि शनि इनके चतुर्थ हाउस के स्वामी हैं, वक्री के हैं। अभी जल्द ही वो वक्री से मार्गी हुए हैं तो इनको विशेष लाभ देंगे। साथ ही इनके कैरियर का स्वामी शुक्र है, सूर्य है, तो इनको सूर्य को मजबूत करना होगा। डेली सूर्य नमस्कार करें, सूर्य को जल दें और सूर्य देव की रोज आराधना करें तो इनके जी कैरियर में भी बहुत अच्छा ग्रोथ आने वाला है। अभी कैरियर में इनको देखा जाए तो इनकी दशा आ रही है जनवरी 2024 से कैरियर में अच्छा रिस्पांस इनको मिलेगा। जीवन में इनको, इनके लग्नेश में शुक्र महाराज विराजमान है तो और सप्तम भाव के स्वामी भी हैं, इसलिए इनको जीवन में हर सुख सुविधा मिलेगा।
जैसा कि मोना झा पंडित जी ने बताया कि आपको क्या करना है जिससे आपके सूर्य प्रसन्न हो सकते हैं और आपके करियर, आपका स्वास्थ्य और आपकी शादी से लेके जो भी समस्याएँ हैं वो सारी सही हो सके, सही समय पर आपको उनका निष्कर्ष निकल सके। लेकिन इसके साथ ही आपको निरंतर क्या कहते हैं अपने दैनिक जीवन में प्रयास करते रहना होगा। करियर एक ऐसी चीज़ है जिसमें आप जितना प्रयास करेंगे आप उतना ही आगे जाएँगे। अब पंडित जी इसी कड़ी में आगे हम बढ़ते हैं और जानना चाहेंगे कि आज के दिन का विशेष क्या है पंडित जी?
देखिए, आज बहुत ही शुभ दिन है। आज वैसे भी पूर्णिमा तिथि, अमावस्या तिथि, ऐसी जो तिथि होती हैं महीने में बहुत खास मानी जाती हैं। और आज कार्तिक पूर्णिमा तो बेहद खास माना जाता है। लोग स्नान दान करके पुण्य का भागीदार बनते हैं। तो इस बार लोगों के मन में ये चल रहा है कि कार्तिक पूर्णिमा कब है? तो कार्तिक पूर्णिमा का जो देव दीपावली मनाया जाएगा वो 26 की शाम को ही मनाया जाएगा। लेकिन जो कार्तिक पूर्णिमा का स्नान दान ध्यान पूजा पाठ आप करते हैं वो आप 27 को कर सकते हैं। कार्तिक पक्ष चतुर्दशी उपरांत पूर्णिमा तिथि 26 तारीख को दिन में तीन बजकर तिरपन मिनट से शुरू हो रही है, जो दूसरे दिन यानी अगले दिन 27 नवंबर दो बजकर पैंतालीस मिनट पर तक रहेगी। अभी देव दिवाली जो होता है, दीपावली जो होता है, दीपदान का जो समय होता है वो शाम का होता है। तो आज काशी में देव दिवाली आज ही मनाया जाएगा और हम सभी भी दीप, देव दीपावली अपने घर में आज ही मनाएं। क्या है कि देव दीपावली में इस बार दो दिन होने की वजह से लोगों के मन में सामंजस्य असमंजस बना हुआ है, जिससे सामंजस्य बनाने के लिए आप अगर व्रत रखना चाहते हैं तो 27 की रखिए। आप दीपदान देव दीपावली 26 को ही मनाया जाएगा और 27 को आप स्नान, ध्यान, पूजा पाठ करके व्रत रख सकते हैं, दान पुण्य कर सकते हैं। खासकर अगर इस दिन गंगा में या कोई भी सरयू यमुना कहीं भी स्नान करता है, कोई भी नदी में करते हैं, कोई भी जलाशय पोखरा जो साफ है, स्वच्छ है, वहां करते हैं तो आप बहुत पुण्य के भागीदार होते हैं। ऐसा कहा जाता है कि देव दीपावली के दिन जो भी पुण्य दान करेंगे उसका 100 गुना आपको मिलता है और आपके सारे पाप धुल जाते हैं। इस बार देव दीपावली को भद्र, भद्रवास योग बन रहा है, जो विशेष खास है। स्वर्ग लोक से लेके पाताल लोक तक जो भी प्राणी, समस्त प्राणी जो अपने जीवन में, उन सब के लिए अगर भद्रवास योग शुभ संकेत लाता है, उनके जीवन में, मन में खुशहाली रहेगी, तो ये भद्रवास योग विशेष बन रहा है। साथ ही 27 की सुबह छह बजकर बावन मिनट से लेकर और दोपहर दो बजकर पांच मिनट तक रवि योग भी का निर्माण हो रहा है। यह योग भी बेहद खास होता है, तो आप इस सारे योग में विशेष लाभ पा सकते हैं। भद्रवास जो योग बन रहा है वो दोपहर तीन बजकर यानी 26 को तीन बजे से शुरू होकर और र-, दो रात्रि तीन बजकर सोलह मिनट तक बन रहा है। तो ये भद्रवास योग भी बेहद खास है और देव दीपावली वा-, वाराणसी की देव दीपावली बेहद खास मानी जाती है।
तो जैसा कि हमने पंडित जी से जाना कि आज के दिन का विशेष क्या है। अब पंडित जी, जैसा कि आज देव दिवाली है और काफी अच्छा समय है, तो इसका शुभ मुहूर्त क्या है और पूजा करने के उपाय क्या-क्या है पंडित जी?
देखिए, शाम को शुभ मुहूर्त इसका आप अगर करना चाहते हैं पूजन तो शाम को साढ़े पाँच, पौने छः, मतलब पाँच बज के पैंतालीस मिनट से लेके, वैसे तो देखा जाए छः बजे तक राहु काल है, तो आप छः बजे के बाद ही करिए। छः बजे से लेके आप नौ बजे तक बेहद खास है। साथ ही उसी समय, अ, आपके भद्रवास योग भी रहेगा, तो आप कर सकते हैं। साथ ही ऐसा कहा जाता है देव दीपावली हमारे देवी देवता त्रिपुरासुर राक्षस से परेशान थे, वो यज्ञ भाग सारे चीजों को नष्ट करता जाता था और हमारे ऋषि मुनियों का यज्ञ पूरा नहीं, जिससे देवता बहुत ही कुपित थे, परेशान थे, सताए हुए थे। भगवान शिव से प्रार्थना किए कि त्रिपुरासुर नामक महादैत्य राक्षस का नाश करिए और इस पृथ्वी लोक को आप धन्य करिए। तो भगवान इसी दिन भगवान शंकर ने त्रिपुरासुर नामक असुर का वध किया था, जिससे प्रसन्न होकर हमारे देवी देवता वाराणसी में गंगा घाट पर आए और भजन कीर्तन के साथ देव दीपावली दीपक जलाए। देव उसी को देव दीपावली कहते हैं, या बेहद ही खास माना जाता है। और काशी वाराणसी की दो देव दीपावली वहीं बेहद खास है, जो तमाम लोगों के लिए एक संदेश भी देता है।
तो जैसा कि हमने पंडित जी से जाना कि शुभ मुहूर्त क्या है और देव दिवाली क्यों मनाते हैं, वहीं पंडित जी जैसा कि हमने बार-बार सुना है लोगों के मुंह से, काशी में लोग हमेशा कहते हैं कि देव दिवाली वाले दिन देवी देवता जो होते हैं वो घाट पर आते हैं और खुद ही दीप जलाते हैं, तो क्या ये परंपरा अभी भी है और क्या अभी भी देवी देवता वहां आते हैं?
देखिए, हमारे देवी देवता हमारे साथ ही रहते हैं। आप अपने भाव, किस भाव से आप उनकी आराधना करते हैं, आप एक पत्थर भी रखा है, अगर भाव से आप उनको पूछते हैं तो उसी में आपको देवी देवता नजर आएंगे।
जी। जी।
तो आज के दिन ये हमारे पुरातन काल से चला आ रहा है, आज के दिन भी हमारे देवी देवता तो वो महादेव की नगरी है, तो वहां पे तो हमेशा वास रहता है। जो महादेव को पूज लिया समझ लीजिए सबको पूज लिया। तो इसलिए वहां पर देवी देवता स्वयं आते हैं और दीपक जलाते हैं और भगवान शिव को प्रसन्न करते हैं और उनको अपना धन्यवाद कहते हैं कि आपने मेरा बहुत बड़ा जो त्रिपुरासुर नामक असुर था वो हमारे लोगों को परेशान करता था, सताता था, उसका आपने निराकरण कर दिया है। यह बहुत ही है, उसी के उपलक्ष्य में देव दीपावली मनाया जाता है। अभी आप अगर दान पुण्य भी करना चाहते हैं तो देव दीपावली के यानी अगले दिन 27 की सुबह साढ़े पांच बजे से लेके और 12 बजे तक बेहद शुभ है। उस समय आप स्नान ध्यान करके अगर पूजा पाठ, कथा, सत्यनारायण कथा कुछ भी करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, आपके लिए विशेष लाभ होगा। एक विशेष मैं और उपाय आपको बताने जा रहा हूं। रविवार के दिन आप देव दिवाली है शाम को, दूसरे दिन सोमवार पड़ रहा है, तो आप सोमवार के दिन शिवलिंग पर अगर हो सके तो गन्ने का रस चढ़ाइए आपके घर में, और आपको अगर धन संबंधी दिक्कत आ रही है तो वो समाप्त हो जाएगी और आपके भाग्य के नए द्वार खुलेंगे। साथ ही आपको तरक्की का नया मार्ग दिखेगा जिस पे आप चलकर अपने आप को सफल बना सकते हैं।
जैसा कि हम जानते हैं कि पहले अमावस्या के दिन दिवाली, उसके बाद अब देव दिवाली। अब लेकिन इसी कड़ी में आगे हम पंडित जी से जानेंगे कि आज का दिन देव दिवाली का दिन है और आज का दिन किस राशि के लिए पंडित जी कितना खास होने वाला है।
देखिए, मेष राशि साथ ही वृषभ राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत ही खास है। थोड़ा सा मीन राशि साथ ही आपके तुला राशि वालों को लिए और वृश्चिक राशि वालों के लिए बेहद संभल कर रहना होगा आज के दिन। बाकी शेष राशियाँ माध्यम है, लेकिन इन तीन राशियों को, इन राशियों के जातक को अपने अनुकूल रहने की पूरा लाभ आज के दिन।
तो जैसा कि आज हमने आज के इस एपिसोड में हमने पंडित जी से जाना कि 12 राशियों के राशिफल क्या कुछ कहते हैं और हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इनके सितारे क्या कुछ कहते हैं। आज का दिन यानी कि देव दिवाली का दिन कितना खास है और किस राशि के लिए कितना अनुकूल रहेगा, हमने सारी चीजें जानी। अब नेक्स्ट एपिसोड में हम आपको आपके लिए लेकर आएंगे कुछ नया। तब तक के लिए आप देखते रहें prime tv.